नमस्कार दोस्तो आप सभी का हूम रेसेपी चानल में पहुत पहुत स्वागत है आज तक आपने हजारो बार इडली बनाई होगी या फिर इडली के कई प्रकार बना कर खाये होगी जैसे की इडली फ्राइ मसला इडली या स्टफड इडली ऐसे ही नए प्रकार की आज मैं आ प्रकार इडली बना कर दिखाने वाल हूँ जोके आज तक आपने ना बनाया होगा ना ही खाया होगा तो फिर चले इसे कैसे बनाते हैं वो देख ले वैसे तो आप सभी इडली बैटर तो बनाना जानते ही होंगे फिर भी मैं आपको अपने तरीके से आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए पहले इडली का फटा फट बैटर बना के दिखाता हूँ तो उसके लिए मैंने मिक्सिंग बोल में डाला है तीन कप साधे वाली चावल दोस्तो तीन कप चावल के पीछे हमें लेना है एक कप उड़त के दाल अभी इसमें काफी सारा पानी डालके पहले इसे धोकर लेंगे तो ऐसे हट चलाते हुए अच्छे से दो या तीन बार दो कर लीजिए और दोने के बाद जरुरत के इसमें से पानी डालके चार गंटे भिगने के लिए छोड़ दे तो इसे मैंने गड़ी में देख चार गंटे भिगो कर लिया है अभी इसे उठा के मिक्सी के जार में डाल कर पीस लेते है तो चावल के साथ साथ हमें बिगोया हुआ थोड़ा सा पोहा भी एड़ करना है अभी इसे थोड़ा गाड़ा ही पीस कर सीधा एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसपर करेंगे तो दाल चावल कॉंटिटी में जादा थे इसलिए मैंने इसे दो बैच में पीस लिया है दोस्तों अभी हमें इसमें कुछ भी डालने की जरूरत नहीं बस अच्छे से मिला के फर्मेंटेशन के लिए ओरनेट छोड़ दे जैसे कि आप यूडियों में देख सकते हो कि हमारा बैटर एकदम परफेक्ट बना है अभी इसमें से आदे बैटर को एक अलग से बोल में निकालेंगे क्योंकि आदे बैटर का मैं डोसा बनाने वाला हूँ तो अभी तक हमने इसमें नमक नहीं डाला था तो स्वादा नुसार नमक डालके पहले अच्छे से मिलाएंगे यानि कि हमें बैटर स्मूथ बनने तक फेट कर लेना है और ऐसे मिलाने के बाद मैं आपको अभी इसकी धबबा इडली बना के दिखाता हूँ तो उसकी लिए तवे को कुछ भी लगाए बिना पहले बारी कटा हुआ प्यास डालकर साथ में डालना है बारी कटा हुआ टमाटर और बारी कटी हुई दोहरी मिर्ची डालकर इन तीनों को पहले बून कर लिते है यानि कि पेस्ट टमाटर हलके से स्वाप्ट होने तक गयस की फ्लेम को मीडियम टू स्लो रख कर चमच चलाएंगे और ऐसे चमच चलाने के बाद उपर से थोड़ा बटर और हरा धनिया डालके फिर से इने भून कर लेते है दोस्तों यहाँ पर मैंने बटर का इस्तिमाल किया है ताकि यह खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगे आप चाहे तो तेल या गी भी डाल सकते हो तो आपको तेल बटर गी जो भी इस्तिमाल करना है वो करिए और थोड़ा सा चमच चलाके इस तरह भून कर लीजिए आप व्योडियो में देख सकते हो कि प्यास टमाटर बढ़िया सौप्ट हुआ है अभी इसे हम तीन पार्ट में डिवाइड करते है यह देखो आप ऐसे डिवाइड करने के बाद जो हमने इडली का बैटर बनाया था उसमें से एक एक चमच बैटर को एक एक पार्ट के आने से मन बरा हो तो इस दब्बा इडली को जरूर बना के देखे और बनाने के बाद यह आपको और घर में सबको बेहत जादा पसंद आएगा अभी इसके उपर थोड़ा थोड़ा सांबर मसाला डालके थोड़ा सहरा धनिया डालेंगे और बाद में ग्यास की फिलिम को मी बटर डलना है अब इन सबको दुसरे सैट पलट के दुसरे सैट से भी एक मिनिट तक सेक लेना है यह देखो आप दब्बा इडली बनके तयार है तो इसे बना के आप बिना किसी चटनी के या फिर आप आपकी मन पसंद चटनी के साथ या सांबर के साथ आराम से खा सकते हो तो फिर मिलते हैं दोस्तो नेक्स्ट विडियो में